हेलो दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है, अभिनंदन है। कल हमने अधिगम के सिद्धांत पढ़े थे, जिसमें हमने पहला सिद्धांत थॉर्नडाइक का उद्दीपक अनुक्रिया सिद्धांत पढ़ा, जिसमें हमने परिचर्चा की और जिसमें हमने बताया था कि उद्दीपक महत्वपूर्ण होता है अनुक्रिया करवाने के लिए, इसलिए थॉर्नडाइक ने किस पे बल दिया? उद्दीपक पर। हम इसी प्रकार से जब थॉर्नडाइक भी व्यवहारवादी है, उसी प्रकार से हम दूसरे एक व्यवहारवादी का अधिगम का सिद्धांत पढ़ेंगे और उस सिद्धांत का नाम है sastriy anu bandhan सिद्धांत। sastriy anu bandhan सिद्धांत। और इस सिद्धांत के साथियों प्रतिपादक हैं, प्रतिपादक इस सिद्धांत के प्रतिपादक हैं पावलव। पावलव, और पावलव कहाँ के थे? रूस के थे, रसिया के थे। ये साथियों शरीर विज्ञानी थे, अच्छा ये डॉक्टर थे इन्हें। अब देखिए, अब आते हैं इसे और क्या है कहा जाता है sastriy anu bandhan, इसे ही कहा जाता है अनुबंधित, अनुबंधित अनुक्रिया का सिद्धांत, अनुबंधित अनुक्रिया का सिद्धांत। इसे ही साथियों इंग्लिश टर्म में कह दिया जाता है C R theory, conditional response theory, conditional response theory. इसे ही साथियों कई बार कहा जाता है अधिगम, अधिगम प्रत्यावर्तन का सिद्धांत, अधिगम प्रत्यावर्तन का सिद्धांत। इस प्रकार से इसे, इसे ही कह दिया जाता है। शास्त्रीय की जगह साथियों हिंदी का वर्ड होता है परंपरागत, परंपरागत अनुबंधन सिद्धांत, कंडीशनल यानी क्लासिकल कंडीशनल थ्योरी, उसे ही कहा जाता है परंपरागत अनुबंधन सिद्धांत। इन नामों से साथियों इसको जाना जाता है। नाम आपको याद करने की जरूरत नहीं है, सारे याद करवा दिए जाएंगे। अब देखते हैं कि इन्होंने जो प्रयोग किया, प्रयोग किया, प्रयोग इन्होंने कुत्ते पर किया, कुत्ते पर। किसने? पावलव ने। पावलव ने प्रयोग किया कुत्ते की लार ग्रंथि पर। और साथियों इसी सिद्धांत को एक प्रयोग और भी किया है, वो थे जेबी वॉटसन। वॉटसन साहब ने प्रयोग किया है, अगर हम देखते हैं तो उन्होंने किया है यानी कि अपने बेटे के ऊपर, और उनका बेटा अल्बर्ट है, अल्बर्ट व खरगोश, अल्बर्ट और खरगोश के ऊपर इन्होंने, वॉटसन साहब ने भी इस सिद्धांत का प्रयोग किया है। पहले हम समझेंगे पावलोव का कुत्ते पर किया गया प्रयोग। देखिए साथियों, एक फैक्चुअल क्वेश्चन है, कई बार पूछ लिया जाता है। पावलोव साहब को 1904 में इस सिद्धांत के कारण उन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया, नोबेल पुरस्कार दिया गया। तो नोबेल पुरस्कार किस, किस मनोवैज्ञानिक को दिया? पावलोव को, मनोवैज्ञानिक को, पावलोव को कब दिया गया? 1904 में। अब लेके आते हैं साथियों इनका प्रयोग। कुत्ते पे इन्होंने क्या प्रयोग किया वो हम बताएंगे कि क्या किया, बताते हैं। एक कुत्ते को, कुत्ते के सामने भोजन दिखाया गया। कुत्ते को जैसे ही भोजन को देखा, कुत्ते ने लार स्रावित की, लार निकाली, स्रावित की, उसके मुंह से लार निकलने लगी। अगले दिन फिर उसे भोजन दिखाया गया, कुत्ते ने लार निकाली। अगले दिन फिर भोजन दिखाया गया, कुत्ते ने लार निकाली। अब क्या किया, भोजन से पहले भोजन दिखाया गया, भोजन से पहले घंटी बजाई, फिर भोजन दिखाया, कुत्ते ने लार निकाली। इस प्रकार फिर अगले दिन घंटी बजाई, भोजन दिखाया, कुत्ते ने लार निकाली। और एक दिन ऐसा किया कि हमने उसे केवल घंटी बजाई, भोजन नहीं दिखाया, तब भी कुत्ते ने लार निकाली। ये था इसका प्रयोग। इस प्रयोग को विस्तार से दो मिनट बाद में बात करेंगे। अब आते हैं साथियों इसके कुछ टर्म्स के आधार पर, जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाए। देखिए साथियों, आपको मैंने थॉर्नडाइक का जब पढ़ाया, जब बता दिया था उद्दीपक क्या होता है। उद्दीपक वातावरण में उपस्थित होता है और ये प्राणी का ध्यान आकर्षित करता है और प्राणी से अनुक्रिया करवाता है, यानी इसमें अनुक्रिया करवाने की क्षमता होती है।
जैसे कि आपसे कहा जाए, अगर मैं आपको गाली दूं तो आप हो सकता है बदले में मुझे गाली दें या मेरे थप्पड़ मारें, तो आपने मुझे गाली क्यों दी या थप्पड़ क्यों मारा? इसलिए कि मैंने जो गाली आपको दी वो उद्दीपक था और उसकी प्रतिक्रिया स्वरूप आपने क्या किया, मुझे थप्पड़ मारा, ये आपकी अनुक्रिया है। तो उद्दीपक कल का जो एग्जाम्पल दिया था कि अगर तेज साउंड हो जाए, एकदम बम विस्फोट हो जाए, तो व्यक्ति चौंक जाते हैं, सहम जाते हैं, डर जाते हैं। तो ये जब बम विस्फोट हुआ है, एकदम तेज ध्वनि आई है, तेज आवाज़ आई है, यह तो था बेटा उद्दीपक। और जिसे सहमना, चौंकना या डर जाना, ये तो क्या थी, अनुक्रिया। तो व्यक्ति क्यों डरा? क्योंकि उद्दीपक था। तो थॉर्नडाइक ने उद्दीपक पे बल दिया, यहाँ यह भी उद्दीपक बताता है, लेकिन साथियों पावलोव दो प्रकार के उद्दीपक बताता है। कितने प्रकार के? दो प्रकार के उद्दीपक बताता है। एक को कहता है स्वाभाविक उद्दीपक, स्वाभाविक उद्दीपक, स्वाभाविक उद्दीपक, और एक को कहता है अस्वाभाविक उद्दीपक, अस्वाभाविक उद्दीपक, स्वाभाविक उद्दीपक, अस्वाभाविक उद्दीपक। स्वाभाविक को ही कह देता है प्राकृतिक, प्राकृतिक उद्दीपक, इसको कहता है अप्राकृतिक, अप्राकृतिक उद्दीपक। इसे ही साथियों कह देता है वह अनानुबंधित उद्दीपक, अनानुबंधित उद्दीपक। इसे वो साथियों कहता है अनुबंधित उद्दीपक, अनुबंधित उद्दीपक। इसे ही कह देते हैं साथियों, इसे वो कृत्रिम उद्दीपक, कृत्रिम उद्दीपक, या इसे ही वो संबद्ध उद्दीपक, संबद्ध उद्दीपक, इन नामों से बोलता है साथियों। अब प्रश्न उठता है कि स्वाभाविक उद्दीपक किसे कहता है। वो एग्जाम्पल देता है स्वाभाविक उद्दीपक का, जैसे भोजन, और अस्वाभाविक उद्दीपक जिसे हम अनुबंधित उद्दीपक का है, उसका वो उदाहरण देता है। अगर हम बात करें, यहाँ लिख देता हूँ, उसका वो उदाहरण देता है किसका, घंटी का। घंटी को वो क्या बताता है, अस्वाभाविक उद्दीपक। इसे हम तटस्थ या न्यूट्रल उद्दीपक भी कह सकते हैं साथियों। अब देखिए आपको अच्छे से समझ आएगा हमें स्वाभाविक उद्दीपक किसको कहेंगे या अनानुबंधित उद्दीपक। देखिए आपके हिंदी में ज़्यादा वर्ड ये मिलेगा परीक्षा में, अनानुबंधित उद्दीपक या अनुबंधित उद्दीपक, तो आपको इन दोनों को समझना है, बात एक ही है सारे। अनानुबंधित उद्दीपक या स्वाभाविक उद्दीपक पावलोव उसको कहता है जिस उद्दीपक में अनुक्रिया करवाने का गुण खुद के अंदर हो, ऐसा किसी सिचुएशन की वजह से, किसी परिस्थिति की वजह से, किसी कंडीशन की वजह से, किसी शर्त की वजह से उसमें यह गुण नहीं आया। जब भी वह उद्दीपक आएगा तो प्राणी वैसी अनुक्रिया करेगा ही, अर्थात वैसी अनुक्रिया करवाने का गुण उस उद्दीपक के अंदर होता है। जैसे हम कुत्ते को भोजन दिखाएंगे तो जैसे ही भोजन को देखा कुत्ते के मुंह से लार निकलने लगेगी। फिर कभी हम कुत्ते को भोजन दिखाएंगे, कुत्ते के मुंह से लार निकलने लगेगी। तो कुत्ते के मुंह से जो लार निकल रही है, स्रावित हो रही है, ये क्षमता किसके पास है? कुत्ते के मुंह से लार निकलवाने की क्षमता भोजन के पास है। ये भोजन का गुण है कि वह कुत्ते से लार निकलवा रहा है, तो ये उसका परमानेंट गुण होता है। स्वाभाविक उद्दीपक में अनुक्रिया करवाने की क्षमता स्वाभाविक होती है, नेचुरल होती है, स्थायी होती है। इसलिए इसको हम स्वाभाविक उद्दीपक या नेचुरल उद्दीपक या अनानुबंधित, यानी ये किसी भी अनुबंध में बंधा हुआ नहीं है, किसी कंडीशन में बंधा हुआ नहीं है, अनकंडीशनल है। इंग्लिश शब्द अनकंडीशनल स्टिमुलस, इसलिए हम उसे क्या कहेंगे? U C S, unconditional stimulus, अनानुबंधित उद्दीपक, जो किसी अनुबंध में बंधा हुआ नहीं है। अर्थात इस उद्दीपक के अंदर प्राणी से अनुक्रिया करवाने की क्षमता पाई जाती है और यह क्षमता, यह गुण इसका खुद का होता है और यह परमानेंट होता है। अब आता है कि घंटी, घंटी की आवाज पे क्या कुत्ता लार निकालेगा? नहीं, परंतु एक दिन वो निकालेगा। कैसे निकालेगा कि घंटी बजाएं हम और घंटी के बाद में भोजन दें, अगले दिन भी घंटी बजाएं फिर भोजन दें, अगले दिन घंटी बजाएं फिर भोजन दें, कई दिनों तक जब हम घंटी बजाएं और भोजन दें, ये प्रक्रिया को दोहराते रहेंगे, पुनरावृत्ति करते रहेंगे, तो एक दिन ऐसा आएगा केवल घंटी बजाएंगे और कुत्ता यह समझ जाएगा तुझे भोजन मिलने वाला है, इसलिए भोजन पे जो वो लार निकालता था वही लार वो किसकी आवाज पे निकाल देगा? घंटी की ध्वनि पर निकाल देगा। अब ये घंटी में अपन ने शुरुआत बात की थी कि पहले दिन अगर हम घंटी बजाएं कुत्ता लार नहीं निकालता है, लेकिन जब कई दिनों तक हमने घंटी के बाद, घंटी बजाने के बाद में कुत्ते को भोजन दिया तो कुत्ते को यह समझ में आ गया कि ये घंटी बजने के बाद में तुझे भोजन मिलता है। और एक दिन हमने क्या किया, फिर केवल घंटी बजाई और भोजन नहीं दिया, तब भी कुत्ता ने बिना भोजन आए भी कुत्ते ने लार निकाल दी घंटी की आवाज़ पे। इसका मतलब क्या हुआ, कुत्ता यह समझ गया था कि इस घंटी की आवाज़ के बाद में मुझे भोजन मिलने वाला है। तो भोजन के प्रति जो अनुक्रिया करता, वही अनुक्रिया वो किसके प्रति करने लग गया है, घंटी की आवाज़ के प्रति करने लग गया है। तो घंटी में अब यह अनुक्रिया करवाने की क्षमता आ गई, अर्थात लार निकलवाने की क्षमता आ गई है। अब ये घंटी उद्दीपक तो बन गया है, लेकिन इस उद्दीपक को हम कहेंगे अस्वाभाविक उद्दीपक, अप्राकृतिक उद्दीपक, अनुबंधित उद्दीपक, जिसको इंग्लिश में शब्द होगा C S, C S, conditional stimulus, अनुबंधित उद्दीपक। अनुबंध क्या है, शर्त क्या है? शर्त यह है कि अगर इस घंटी के बाद में, घंटी बजाने के बाद में हम भोजन देते हैं, दूसरे दिन भी घंटी बजाने के बाद में भोजन देते हैं, तीसरे दिन भी घंटी बजाने के बाद में भोजन देते हैं, तब जाकर एक दिन केवल घंटी बजाते हैं और भोजन नहीं देते हैं, तब भी कुत्ता लार निकालता है। अर्थात बार-बार हमने इसको स्वाभाविक उद्दीपक से पूर्व प्रस्तुत किया है। पहले अस्वाभाविक उद्दीपक, फिर स्वाभाविक उद्दीपक, अस्वाभाविक उद्दीपक, फिर स्वाभाविक उद्दीपक, अर्थात हमने बार-बार इसे भोजन से पहले प्रस्तुत किया है, तब जाकर इसमें यह अनुक्रिया करवाने की क्षमता आई है। इसलिए यह क्षमता या गुण ये खुद का नहीं है, इस कंडीशन की वजह से आया है, इसलिए इसे हम कंडीशनल स्टिमुलस कहेंगे, अनुबंधित उद्दीपक कहेंगे। और यह गुण ज़्यादा दिन नहीं रुकेगा। एक दिन ऐसा भी आएगा कि हम घंटी बजाएं और भोजन नहीं दें, अगले दिन भी घंटी बजाएं भोजन नहीं दें, फिर अगले दिन भी घंटी बजाएं भोजन नहीं दें, तो कुत्ते की धीरे धीरे क्या होती आ जाएगी, लार की मात्रा कम होती आ जाएगी। और एक दिन ऐसा आएगा कि हम घंटी बजाएंगे, कुत्ता लार स्रावित नहीं करेगा। अब इसमें से फिर वो अनुक्रिया करवाने की क्षमता गायब हो गई, विलोपित हो गई। इसलिए साथियों ये गुण इसका परमानेंट नहीं है, ये क्षमता इसकी परमानेंट नहीं है, इसलिए हम इसे तटस्थ उद्दीपक या अनुबंधित उद्दीपक कहेंगे, कंडीशनल स्टिमुलस कहेंगे। उम्मीद करता हूं आपको ये दोनों उद्दीपक समझ में आए होंगे। फिर रिपीट करता हूं, स्वाभाविक उद्दीपक वह उद्दीपक होता है जो प्राणी से अनुक्रिया करवाने की क्षमता खुद रखता है। अस्वाभाविक उद्दीपक उसे कहेंगे जिसमें प्राणी से अनुक्रिया करवाने की क्षमता तो आ जाएगी, लेकिन वह किसी कंडीशन की वजह से आएगी, और वह कंडीशन यह है कि उसे हम बार-बार स्वाभाविक उद्दीपक से पहले प्रस्तुत करें, तब तो प्राणी उसके प्रति अनुक्रिया करना सीख जाता है। तो यहां से आते हैं साथियों, इसने दो चीजें और समझाई हैं, उनको समझे। इसने दो उद्दीपक बताए हैं, स्वाभाविक उद्दीपक और अस्वाभाविक उद्दीपक। तो इसने अनुक्रिया भी दो बताई हैं, अनुक्रिया भी दो बताई, रेस्पॉन्स भी दो बताई, अनुक्रिया भी दो बताई है। स्वाभाविक, स्वाभाविक अनुक्रिया, स्वाभाविक अनुक्रिया और अस्वाभाविक अनुक्रिया, अस्वाभाविक अनुक्रिया, अस्वाभाविक अनुक्रिया। साथियों वो की वही बात है, स्वाभाविक अनुक्रिया को हम प्राकृतिक अनुक्रिया भी कह देंगे, अनानुबंधित अनुक्रिया भी कह देंगे। इसी प्रकार अस्वाभाविक अनुक्रिया को हम अप्राकृतिक अनुक्रिया कह देंगे, अनुबंधित अनुक्रिया कह देंगे, संबद्ध अनुक्रिया कह देंगे। जैसे अब प्रश्न उठता है कि स्वाभाविक अनुक्रिया किसे कहता है वो? स्वाभाविक अनुक्रिया उसे कहता है कि भोजन के प्रस्तुत करने पर कुत्ता लार निकालता है तो यह अनुक्रिया है। प्रश्न ऐसे आएगा, भोजन की प्रस्तुति पर कुत्ता लार निकालता है, यह है किस प्रकार की अनुक्रिया? स्वाभाविक अनुक्रिया। या प्रश्न आएगा, घंटी की ध्वनि पर कुत्ता लार स्रावित करता है, यह अनुक्रिया है, अस्वाभाविक अनुक्रिया। बच्चे इसमें बहुत कंफ्यूज होते हैं, कंफ्यूज होने की कोई डर नहीं है, आपको तो एक चीज समझनी है, एक ही चीज पकड़नी है, जैसा उद्दीपक वैसी अनुक्रिया। हमें क्या देखना है, प्रश्न में आ जाए, स्पष्ट आ जाए, अनुबंधित उद्दीपक की प्रस्तुति पर कुत्ता लार स्रावित करता है, यह है। भाई हमें उद्दीपक कैसा दिया है? अनुबंधित, तो अनुक्रिया भी क्या होगी? अनुबंधित अनुक्रिया। अगर प्रश्न में आता है स्वाभाविक उद्दीपक की प्रस्तुति पर कुत्ता लार स्रावित करता है, यह है, तो हमें प्रश्न में उद्दीपक कैसा दिया है? स्वाभाविक, तो अनुक्रिया भी कैसी हो जाएगी? स्वाभाविक अनुक्रिया। आपको कोई डरना नहीं है, अनुक्रिया कैसी होगी? जैसा उद्दीपक वैसी अनुक्रिया। तो देखिए इसमें जैसे मैं बताऊं, भोजन की प्रस्तुति पर भोजन दिया, भोजन दिखाया, कुत्ते ने लार निकाली। यहाँ लार निकालना क्या है? अनुक्रिया है। और भोजन क्या है? उद्दीपक है। भोजन कैसा उद्दीपक था? स्वाभाविक। भोजन कैसा उद्दीपक था? स्वाभाविक उद्दीपक। स्वाभाविक उद्दीपक है तो ये लार निकालने वाली अनुक्रिया भी कैसी कहलाएगी? स्वाभाविक अनुक्रिया। केवल घंटी की आवाज, घंटी की ध्वनि पर कुत्ता लार निकालता है। लार निकालना क्या है? अनुक्रिया। और घंटी क्या है? उद्दीपक। और घंटी की ध्वनि पे लार निकाल रहा है तो घंटी कैसा उद्दीपक था? अनुबंधित उद्दीपक। तो यहां लार जो घंटी की ध्वनि पे लार निकाल रहा है तो कैसी अनुक्रिया हो जाएगी? अनुबंधित अनुक्रिया। पुनः दोहरा रहा हूं, जैसा उद्दीपक वैसा ही अनुक्रिया।
अब साथियों, अब इसके आते हैं प्रयोग पर, जिससे आपको सारी चीजें आसानी से समझ में आती चली जाएंगी। इसके इंग्लिश टर्म्स को भी यूज करता है साथियों। इस प्रयोग को मैं प्रयोग को समझाता हूं यहां पर। पहले दिन इसने पहले तो देखे कि इसके, इसके प्रयोग के तीन चरण हैं। कितने चरण हैं? तीन चरण। तीन चरणों में इस प्रयोग को इसने संपन्न किया। फर्स्ट चरण, पहला चरण, इसमें क्या किया कि उसने भोजन दिखाया कुत्ते को और भोजन दिखाने पर कुत्ते ने लार निकाली, लार स्रावित की। सेकंड चरण में, सेकंड चरण में इसने क्या किया, घंटी बजाई और घंटी बजाने के कुछ समय बाद में भोजन दिया और कुत्ते ने लार निकाली, लार निकाली। सेकंड चरण में इसने कई बार रिपीट किया इसको, घंटी बजाई, भोजन दिया और कुत्ते ने लार निकाली। फिर घंटी बजाई अगले दिन, भोज-, भोजन दिया, कुत्ते ने लार निकाली। सेकंड चरण को इसने कई दिन इस प्रकार रिपीट किया। थर्ड चरण, थर्ड चरण, तीसरे चरण में इसने क्या किया, केवल घंटी बजाई, भोजन नहीं दिया, फिर भी कुत्ते ने लार निकाली, लार निकाली, लार स्रावित की। इस प्रकार से इसने इस प्रयोग को किया कि देखिए भोजन के दिखाने पर कुत्ते ने लार, भोजन कैसा उद्दीपक था, यूसीएस, अनकंडीशनल स्टिमुलस, यूसीएस था, यूसीएस था। तो अब इसने जो लार निकाली तो वो कैसी थी, अनकंडीशनल रेस्पॉन्स, यूसीआर। अगले दिन उसने क्या किया, घंटी, घंटी बजाई, घंटी कैसा उद्दीपक है, CS, conditional stimulus. Conditional stimulus के साथ उसने क्या दिया, यूसीएस, यूसीएस, अनकंडीशनल स्टिमुलस। तो यहां पर कुत्ते ने जो लार निकाली, लार स्रावित की, वो अनुक्रिया है। कैसी अनुक्रिया है, यूसीआर, यूसीआर। और इसकी, इस चीज को कई दिन रिपीट किया है, सीएस दिया, फिर यूसीएस दिया, यूसीआर आई, फिर अगले दिन भी सीएस दिया, यूसीएस दिया, फिर यूसीआर आई, फिर एक दिन केवल लास्ट दिन घंटी यानी सीएस कंडीशनल स्टिमुलस है, कंडीशनल स्टिमुलस दिया तो जो अनुक्रिया हुई, कुत्ते ने लार निकाली, वो भी कैसी निकाली, सीआर, कंडीशनल रेस्पॉन्स।
हमें इसमें यही समझना है कि वो क्या कर रहा है। देखिए यहां तक आते, यहां पर कुत्ता लार निकालेगा ही, क्योंकि जब भी भोजन दिखाया जाएगा कुत्ता लार निकालेगा, क्योंकि भोजन में यह क्षमता है, यह अनुक्रिया करवाने की क्षमता है। यहां देखते हैं साथियों कि यहां पर क्या कर रहा है, घंटी बजा रहा है, घंटी में क्षमता नहीं है कुत्ते से लार निकालने की, लेकिन साथ में हमने भोजन दे दिया बाद में, इसलिए भोजन की वजह से वह अनुक्रिया कर रहा है। तो जब तक भोजन रहेगा, यानी स्वाभाविक उद्दीपक रहेगा, हम ये नहीं कह सकते कि घंटी की वजह से वो लार निकाल रहा है। जब तक स्वाभाविक उद्दीपक रहेगा हम यही मानेंगे कि वो स्वाभाविक उद्दीपक की वजह से अनुक्रिया कर रहा है, इसलिए ऐसी अनुक्रिया को हम स्वाभाविक अनुक्रिया ही कहेंगे। लेकिन जब हम भोजन देंगे ही नहीं, स्वाभाविक उद्दीपक देंगे ही नहीं, केवल घंटी बजाएं यानी अस्वाभाविक अनुबंधित उद्दीपक प्रस्तुत करें, फिर भी कुत्ता लार निकाले, अनुक्रिया करे, तो उसे हम कहेंगे अनुबंधित अनुक्रिया। क्यों? अब हम ये नहीं कह सकते कि यह अनुक्रिया भोजन की वजह से हो रही है। अब हमें मालूम है कि यह अनुक्रिया किसकी वजह से हो रही है, घंटी की वजह से हो रही है, इसलिए ऐसी होने वाली अनुक्रिया को हम अनुबंधित अनुक्रिया कहेंगे। अब इस प्रयोग को साथियों इंग्लिश टर्म्स में भी पूछ लेता है कई बार। देखिए अब आपको ये समझना है, फर्स्ट चरण में उसने कौन सा उद्दीपक प्रस्तुत किया, केवल स्वाभाविक उद्दीपक। तीसरे चरण में उसने कौन सा उद्दीपक प्रस्तुत किया, केवल अस्वाभाविक उद्दीपक। दूसरे चरण में उसने कौन, कितने उद्दीपक प्रस्तुत किए, दो। दूसरे चरण में कौन कौन से, अनुबंधित उद्दीपक और अनानुबंधित उद्दीपक, यानी अस्वाभाविक उद्दीपक, अस्वाभाविक उद्दीपक के बाद में स्वाभाविक उद्दीपक, ये दूसरे चरण में इसने। इसलिए प्रश्न सीधा पूछा जा सकता है कि पहले चरण में कौन सा उद्दीपक प्रस्तुत किया, तीसरे चरण में कौन सा उद्दीपक प्रस्तुत किया, दूसरे चरण में कौन कौन से उद्दीपक प्रस्तुत किए, और दूसरे चरण में जो उद्दीपक प्रस्तुत किए उनका सीक्वेंस ऑर्डर भी पूछ सकता है, क्रम भी पूछा जा सकता है। तो पहले क्या प्रस्तुत किया उसने, घंटी यानी अनुबंधित उद्दीपक, फिर उसने क्या प्रस्तुत किया, भोजन, अनानुबंधित उद्दीपक। ये सेकंड चरण की बात कर रहा हूं, पहले घंटी फिर भोजन। अब साथियों इसको कई बार इंग्लिश के आधार पर पूछ लेता है और ये पूछ लेता है कि इसके प्रयोग का सही क्रम बताइए, इसके प्रयोग का सही क्रम बताइए प्रत्येक ऑप्शन में। तो देखिए पहले चरण में इसने क्या प्रस्तुत किया है, यू सी एस, तो क्या हुई है, यू सी आर. दूसरे चरण में इसने क्या किया, C S plus U C S, क्या आई, यू सी आर. और इसको ये दो तीन दिन रिपीट करता है, अपनी यहां नहीं लिखेंगे। फिर ये क्या करता है, सी एस और फिर क्या होती है? सी आर। ये क्रम। अब आपको ये टेंशन आएगी कि साहब ये क्या लिख दिया इंग्लिश में, आपको कुछ नहीं पकड़ना। हमने क्या किया है, एस यानी स्टिमुलस, एस यानी स्टिमुलस यानी उद्दीपक, उद्दीपक को हमने क्या कहा है? स्टिमुलस, स्टिमुलस यानी स्टिमुलस का क्या उठा लिया? एस। और मैंने शुरुआत में ही साथियों आपको कहा था जैसा एस या जैसा उद्दीपक वैसी अनुक्रिया। तो हमारे यहां उद्दीपक एस हो गया, एस के ऊपर क्या होगी? आर। ये उद्दीपक है, ये अनुक्रिया है। अब हमें ये देखना है कि उद्दीपक कैसा है, यूसी वाला है तो आर भी कैसी, अनुक्रिया भी कैसी होगी? यूसी वाला। यानी जैसा एस वैसा आर। आर किस पे डिपेंड करता है? एस पे। एस यानी स्टिमुलस, स्टिमुलस यानी उद्दीपक, तो जैसा उद्दीपक वैसी अनुक्रिया, रेस्पॉन्स कैसा होगा वैसा ही होगा। अब देखिए सी एस कंडीशनल, यहां एस कैसा है? सी वाला, ठीक है, यहां एस कैसा है? यूसी वाला। और मैंने कहा जब तक हम भोजन दे रहे हैं, अना अनुबंधित अनानुबंधित उद्दीपक दे रहे हैं, स्वाभाविक उद्दीपक दे रहे हैं, तो होने वाली अनुक्रिया स्वाभाविक अनुक्रिया ही कहलाएगी। जब तक स्वाभाविक उद्दीपक रहेगा तब तक, चाहे उसके साथ हम अस्वाभाविक उद्दीपक देते रहें, तब तक होने वाली अनुक्रिया स्वाभाविक अनुक्रिया ही कहलाएगी। इसलिए यहां देखिए, यहां वाला देखेंगे, इसमें यहां वाला नहीं देखेंगे क्योंकि ये एस है, एस पे क्या हो जाएगी? आर। एस कैसा है? यूसी वाला है, तो आर भी कैसा हो जाएगा? यूसी वाला, यूसीआर। अब तीसरे में एस कैसा है, एस पे क्या होगी साथियों? एस पे होगी आर, एस पे आर होगा, स्टिमुलस होगा तो रेस्पॉन्स होगी। अब एस कैसा है, एस है हमारा साथियों सी, सी वाला, तो आर भी कैसा होगा हमारा? सी वाला, सी आर। इसलिए आपको इसमें कोई टेंशन नहीं लेनी है, जैसा एस वैसा आर। अब सीधा प्रश्न आपसे क्या पूछ लिया जाए, परीक्षा में पूछा भी जाता है, यूसीएस की प्रस्तुति कर, करने पर प्राणी अनुक्रिया करता है या कुत्ता अनुक्रिया करता है, यह है यूसीएस की प्रस्तुति पर। फिर ऑप्शन में मिलेगा एक तो सीआर, एक मिलेगा सीएस, एक मिलेगा यूसीएस, इस प्रकार से मिलेगा। तो आपको क्या देखना है, परीक्षा में क्या दिया, यूसीएस की प्रस्तुति पर प्राणी अनुक्रिया करता है यह है, तो हमें तो देखना है एस पे क्या होगा, आर, और एस कैसा है, यूसी वाला, तो हम उसका आंसर देंगे यूसीआर।
या हो सकता है यूसीआर की जगह ऑप्शन में आपको हिंदी में मिल जाए अनानुबंधित अनुक्रिया, तो आपको आर का पता ही है, रेस्पॉन्स है अनुक्रिया, और ये यूसी है अनकंडीशनल, तो अनानुबंधित अनुक्रिया। अगर सीधा आ जाए सीएस की प्रस्तुति पर प्राणी अनुक्रिया करता है यह है, तो सीएस, एस के ऊपर क्या आ जाएगा साथियों, एस पे आ जाएगा आर, और एस कैसा है, सी वाला है, तो आंसर भी क्या आ जाएगा सी आर, अनुबंधित अनुक्रिया। आपको एक ही चीज समझनी है, जैसा उद्दीपक वैसी अनुक्रिया, जैसा एस वैसा आर। अब देखिए इस पे कई बार बच्चों का एक कंफ्यूजन रहता है, और एक बार एक ऑफलाइन की क्लास में एक बच्चे ने पूछा और कहा कि सर मैं ये नहीं मानता हूं कि भोजन की वजह से कुत्ता लार निकालता है, बल्कि कुत्ते की तो आदत है लार निकालने की। मैं बोला कुत्ते को बाठे दिखा, पत्थर दिखा, ईंट दिखा, क्या वो लार निकालेगा क्या? क्योंकि ईंट में पत्थर में लार निकालने की क्षमता नहीं है, गुण नहीं है। लार निकालने की क्षमता तो किसमें है, भोजन में है। इसलिए जैसे मांस दिखाओगे आप, उसे भोजन दिखाओगे तो कुत्ता लार स्रावित करेगा, समझे आप? तो अब देखिए साथियों, इस प्रयोग का शैक्षिक महत्व, इस सिद्धांत का शैक्षिक महत्व, शिक्षा में इसका महत्व क्या है। अब देखिए यहाँ कंडीशन क्या मानता है, इसे कंडीशनिंग कहते हैं। तो वो देखिए यहां पर लेके आते हैं साथियों इसका शिक्षा में महत्व, शिक्षा में महत्व, महत्व। तो देखिए सबसे पहले इसमें लिखते हैं ये किस पर बल दे रहा है, क्रिया की पुनरावृत्ति पे बल दे रहा है, क्रिया की पुनरावृत्ति पे बल दे रहा है, क्रिया की पुनरावृत्ति पर बल दे रहा है। अगर आपने देखा होगा घंटी बजाई भोजन दिया, घंटी बजाई भोजन दिया, घंटी बजाई भोजन दिया, घंटी बजाई भोजन दिया, एक दिन केवल घंटी बजाई भोजन नहीं दिया, तब भी कुत्ते ने लार निकाल दी। हमने इस क्रिया को बार बार दोहराया एक ही रूप में, एक ही फ्रीक्वेंसी में, इसलिए क्रिया की पुनरावृत्ति या आवृत्ति पर बल देता है। ये कहता है एक ही कार्य को एक ही रूप में बार बार कीजिए, फ्रीक्वेंसी पे बल देता है, क्रिया की पुनरावृत्ति पर बल देता है। तो ये कहता है क्रिया की पुनरावृत्ति हम बालक के सामने बार बार करेंगे तो बालक उस कार्य को करना सीख जाएगा।
अब देखिए यहां देखते हैं ये किस पे वाला है, ये यांत्रिक तरीके से, यांत्रिक तरीके से सीखने पर बल देता है, तरीके से सीखने पर बल देता है। यंत्रवत यानी कि आपने एक प्रोसेस बना लिया है, उस प्रोसेस को बार-बार उसी रूप में रिपीट कीजिए, चेंज मत कीजिए। जैसे यंत्र का फंक्शन करने का काम क्या होता है, एक ही तरीके से होता है, एक ही तरीके से वो फंक्शन करता है। तो उसी प्रकार से आप जो सिखाना जा रहे हो उस क्रिया को आप एक ही रूप में बार-बार प्रस्तुत कीजिए, तो यह यांत्रिक तरीके से सीखने पर बल देता है। इसके द्वारा साथियों क्या किया जाता है, भय संबंधी भ्रांतियों को, भय संबंधी भ्रांतियों को दूर किया जाता है, भ्रांतियों को दूर किया जाता है, किया जाता है। भय संबंधी भ्रांतियों को कैसे दूर किया जाता है, आप पहले मैं भय उत्पन्न करने वाला दिखाता हूं कि क्या किया जाता है। एक बालक है, एक बालक है, ये प्रश्न आता भी है, एक बालक है तो वह उसके पास में बिल्ली आती है, वह बिल्ली को इस प्रकार उस बिल्ली पर हाथ फेरता है, बिल्ली उसे पंजा मार देती है और उससे दर्द होता है। अब वो बिल्ली जैसी कोई भी नरम फर वाली चीज़, जैसे कंबल है या बिल्ली का कोई टॉयज है, उसको देख के डरता है। बल्कि वो नरम फर वाला कंबल या बिल्ली का जो एक डमी है, बिल्ली की जो एक आकृति है, बिल्ली का जो खिलौना है, उससे वो वास्तविक बिल्ली नहीं है, पर परंतु बालक उससे डर जाता है। यानी अब बिल्ली ने नरम फर वाले कंबल ने किसका स्थान ले लिया है, बिल्ली का स्थान ले लिया है। जैसे कि मैंने पिछले एग्जाम्पल में आपको बताया था कि घंटी किसका स्थान ले लेती है, भोजन का स्थान ले लेती है। तो भोजन पे जो अनुक्रिया होनी चाहिए वही अनुक्रिया अब किस पे होने लगी थी, घंटी पे होने लगी थी। तो यहां भी देखिए, जैसे किस पर अनुक्रिया करनी चाहिए, बिल्ली से डरना चाहिए बच्चा, और डर किससे रहा है, नरम फर वाले कंबल से। तो कंबल ने किसका स्थान ले लिया है, कंबल ने स्थान ले लिया है बिल्ली का। इस प्रकार से साथियों, अब ये कहोगे सब भय उत्पन्न करवाने बात है, भय कैसे दूर किया जाएगा? हम बिल्ली के खिलौने को बच्चे के पास में लाते हैं, बच्चा रोएगा, फिर अगले दिन उसके और नज़दीक लाते हैं फिर भी रोएगा, फिर और नज़दीक लाते हैं फिर भी रोएगा, लेकिन वो रोना कम करता जाएगा और बच्चे को हम एक ही समझाते हैं बेटे कुछ नहीं करता है, और हम उसको एक दिन ज़बरदस्ती बच्चे के हाथ से बिल्ली के खिलौने को पिटवा देते हैं, फिर बच्चे का डर निकल जाता है और वह वास्तविक बिल्ली से डरना भी बंद कर देता है। तो भय संबंधी भ्रांतियों को इसके द्वारा क्या किया जाता है साथियों, दूर किया जाता है। और इसी में साथियों आता है, अगर हम देखेंगे इसमें ये पशुओं, पशुओं को प्रशिक्षण देने में, पशुओं को प्रशिक्षण देने में उपयोगी है। खास तौर से मदारी जो होता है, बंदर वाला खेल दिखाता है, वो बंदर को इसी प्रकार से ट्रेनिंग कर, कराता है। एक ही कार्य को बंदर के सामने बार-बार रिपीट करता है और उस कार्य के बाद में उसे पुनर्बलन देता है बार-बार। इस वजह से साथियों, ये अगर हम किसी पशु को ट्रेंड करना चाहते हैं तो sastriy anu bandhan सिद्धांत उसमें उपयोगी होता है, sastriy anu bandhan सिद्धांत उसमें उपयोगी होता है। इसी प्रकार से साथियों शिक्षा के क्षेत्र में, एजुकेशन में अपन देखते हैं दृश्य श्रव्य सामग्री, ये ऑडियो विजुअल जो मटेरियल यूज किया जाता है, सामग्री का उपयोग किया जाता है, उपयोग किया जाता है, किया जाता है, वह इसी सिद्धांत की देन है, इसी सिद्धांत, सिद्धांत की देन है, इसी सिद्धांत की देन है साथियों। ऑडियो विजुअल जो सिस्टम है, देखिए ऑडियो विजुअल में क्या होता है, बच्चे को हमें क्या सिखाना है, कबूतर। तो देखिए सबसे पहले बच्चे के सामने आएगा कै, फिर आएगा साथियों इसका इस प्रकार से देखें, यूं देखें, कबूतर दिखा समझाना है बच्चे को, तो बच्चे के सामने पहले आएगा एकदम कबूतर और फिर उसके सामने आएगा उसका चित्र, फिर इसी प्रकार आएगा ये यूं देखें आप कै कबूतर और फिर उसके सामने आएगा चित्र। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि बच्चा ऑडियो विजुअल जो सिस्टम आया है वो इसमें, और भी आप इसे विस्तार से समझ सकते हैं। जैसे पहले आएगा उसका आवाज कबूतर, फिर आएगा उसका चित्र कबूतर, तो बच्चा रिलेट करना समझ जाता है कि ये कबूतर है, और फिर आएगा कै। इस प्रकार से ऑडियो विजुअल सिस्टम के द्वारा हम क्या कर सकते हैं, जो शिक्षण में सामग्री की गई है उसे हम प्रयोग किया गया है, वो इसी अधिगम सिद्धांत की देन है। अगर आप भाषा शिक्षण सीखना चाहते हो, भाषा लैंग्वेज, दुनिया की कोई भी लैंग्वेज, भाषा शिक्षण में यह सिद्धांत बहुत ज़्यादा उपयोगी है, यह सिद्धांत बहुत ज़्यादा उपयोगी है। भाषा शिक्षण में कैसे उपयोगी है साथियों, तो देखिए कोई भी लैंग्वेज हमें सीखनी होती है तो उसमें हमें इस रूप में सीखना होता है।
देखिए भाषा को हम किस रूप में सीखते हैं साथियों, कोई भी लैंग्वेज सीखने हम बच टीचर के पास जाते हैं, फिर उसको सबसे पहले लिखते हैं A for apple, A for apple, A for apple, ठीक है ना, और फिर उसका चित्र दिखाया जाता है, बच्चे को एप्पल का चित्र दिखाया जाता है। इसी प्रकार से हमारी होती है B for ball, C for cat, C लिखा हुआ होगा और इधर बिल्ली का चित्र होगा, बिल्ली का चित्र होगा। तो बच्चे में ये बताए सी से तो कार भी बन सकती है, सी से तो, पर बच्चा क्या बोलेगा जब भी उसको अगली बार, क्यों हमने बार बार क्या रिपीट किया, सी और फिर चित्र cat, C for cat, C for cat, C for cat. <coughs> फिर आगे हम केवल सी दिखाते हैं और बिल्ली का चित्र नहीं दिखाते हैं, तो भी बच्चे की अनुक्रिया क्या आएगी, कैट। सी को देखते ही बच्चा, छोटा बच्चा क्या बोलेगा, कैट, बल्कि हमने कैट का चित्र नहीं दिखाया, क्योंकि पहले बच्चा क्या कर रहा था, बिल्ली के चित्र को देख के क्या बोल रहा था, कैट। बिल्ली के चित्र को देख के क्या बोल रहा था, कैट। तो कैट बोलना तो क्या थी, अनुक्रिया, और कैसी अनुक्रिया थी, स्वाभाविक अनुक्रिया, क्योंकि बिल्ली के चित्र को बिल्ली का बिल्ली ही बोला जाएगा, न कि चूहा। इसलिए बिल्ली का चित्र को देख के बच्चे ने जो अनुक्रिया की, कैट बोला, ये उसकी अनुक्रिया थी, ये स्वाभाविक अनुक्रिया थी, क्योंकि उद्दीपक भी हमारा कैसा था, स्वाभाविक। लेकिन हमने जब इसे कई दिन रिपीट किया, C for cat, C alphabet दिखाया और फिर चित्र दिखाया, बच्चे ने बोला कैट। इसको हमने कई दिन रिपीट किया, तो एक दिन हमने केवल सी अल्फाबेट दिखाया और बिल्ली का चित्र नहीं दिखाया, और सी पर बच्चे ने क्या बोला, कैट। तो अब उस चित्र का स्थान किसने ले लिया, इस अल्फाबेट ने ले लिया। बिल्ली के चित्र का स्थान किसने ले लिया, इस अल्फाबेट ने ले लिया। जैसे कि मैंने कहा था भोजन का स्थान किसने ले लिया था, घंटी ने ले लिया था। तो उसी प्रकार से कि इस चित्र का स्थान किसने ले लिया, इस अल्फाबेट ने, सी ने ले लिया। इसलिए साथियों दुनिया की कोई भी लैंग्वेज सीखी जाती है तो इसी रूप में सीखी जाती है। साथियों इस सिद्धांत में अभी भी और भी बहुत से मैटर बच गए, जैसे अनुबंधन, इसने चार प्रकार के अनुबंधन बताए हैं, कालिक अनुबंधन, उस प्रकार से हम इस पे और भी कई चीज़ें बची हुई हैं, हम विस्तार से इस पे दस मिनट के लिए फिर कभी बात करेंगे। धन्यवाद।